गया, इसको हम कहते हैं कुण्डलिनी। कुण्डलिनी क्यों? कुंड मतलब ये कप है और उसके अंदर वो स्थित है, दिखता कुछ नहीं है, लेकिन उसको जागृत करके हम यदि ऊपर ले जाएंगे तो आपका नसीब ही खुल गया समझो। कहाँ कहाँ पर देखो इतना सिंबॉलिज्म यूज किया है, प्रतीकात्मक है। नवरात्रि जब हम लोग उत्सव करते हैं तो देवी की स्थापना अलग करते हैं। ये रोज जैसे एक भगवान घर में कोई अल्टार होता है या हमारे पूजा पाठ के साधन, वो नहीं लेते, एक नया मैकेनिज्म तैयार करते और एक माला उसके ऊपर टांगते हैं। ये माला क्या बताती है कि और कैसे है, वो ऊपर टंगी हुई है, नीचे छूती नहीं है। हमारा जो रीढ़ की हड्डी है वो भी ऐसे है, हमारे दिमाग से निकल के नीचे तक अद्धरी लटकती रहती है, ना तो नीचे जुड़ी गई है ना ऊपर जुड़ी गई है। और जब हमारे लिए ये शक्ति है वो हमारे ऊपर कृपा करती है तो ऊपर से शक्ति आके हमारे लिए, जैसे नीचे बैटरी है उसमें स्टोर हो गया ऐसे समझिए, तो ये उसके अंदर वो आ जाती है। अभी ये पूरी शक्ति है, इसको आप जगाएंगे, इसको उत्थान करेंगे तो आपको अपने सब काम ठीक हो जाएंगे। आपको जो जो करना है, शारीरिक शक्ति हो, आपकी संपत्ति की शक्ति हो, आपकी जैसे सब जगह पर आप वेल नोन हो, तो ये एक प्रख्यात जिसको बोलते हैं कि आपको ख्याति है, सब लोग जानते हैं, इसके लिए भी एक शक्ति चाहिए। ये सब प्रकार की जो शक्ति है वो शक्ति आपको चाहिए और वो लाने के लिए हमारे अंदर एक व्यवस्था दी हुई है। और ये व्यवस्था जो दी है वो व्यवस्था क्या है कि हमारी जो नीचे हमारी जो कमर की हड्डी है, इसके अंदर जो एक छोटा सा कप जैसा है, वहाँ पर वो शक्ति का स्थान हो गया। इसको हम कहते हैं कुण्डलिनी। कुण्डलिनी क्यों? कुंड मतलब ये कप है और उसके अंदर वो स्थित है, दिखता कुछ नहीं है, लेकिन उसको जागृत करके हम यदि ऊपर ले जाएंगे तो आपका नसीब ही खुल गया समझो। और हर एक व्यक्ति को ये चाहिए। इसके लिए ये माला का ध्यान होता है, माला का बहुत सारा इम्पोर्टेंस होता है। और साथ साथ में शरीर को ऐसी स्थिति में लाना पड़ता है, उसी व्यवस्था करनी पड़ती है कि ये कुण्डलिनी ऊपर चढ़े, जागृत हो जाए और हमारे हमारे पास ये हमारी जो आदि शक्ति है उसकी हमारे ऊपर कृपा हो। तो दुनिया में कोई भी देश हो, कोई भी व्यक्ति हो, कोई भी जितने भी कहीं पढ़े लिखे देश हो या अनपढ़ समाज कहीं वैलीज में रहते हो, और पहले जब ये सब शोध नहीं थे, सब डेवलपमेंट नहीं थी मटेरियल की, तब के भी लोग थे, वो एक प्रकार से इसकी उपासना में गोल घूमने का काम जरूर करेंगे। हमारा जो शरीर में जो ये सब हमको चालना मिलती है, उसके लिए हमारी रीढ़ की हड्डी और अंदर की जो नर्वस सिस्टम है और हमारे जो गुणसूत्र है वो सब ऐसे घूमते हैं। इसका मतलब क्या है, जैसे देखिए वो बहुत ही प्रचलित है, इसलिए डांस में जो नृत्य होता है इसमें लोग अपने खुद की ओर गोल गोल घूमते हैं और एक सर्कल में भी गोल चलते हैं। हमारी पृथ्वी भी वैसे ही करती है। वो क्या करती है, वो खुद अपने आस के तरफ घूमती है और पूरी पृथ्वी है वो सूरज की ओर आजू बाजू में घूमती रहती है। इससे ही ये ऊर्जा जो है वो उत्पन्न होती है और सब काम चलता है। ये काम कभी भी छोड़ना नहीं है। तो इसके लिए क्या है, एक तो प्राणायाम से आप एक बैठे-बैठे कर सकते हैं, या तो ऐसे इस तरह से बीच में कोई महीने में दो चार बार हो, सामुदायिक रीत से ऐसे करके आप ये डांस में सम्मिलित हो जाए। आपको तो मालूम है हमारे यहाँ ही भारत में जब श्री कृष्ण परमात्मा थे तो ये तीन युग चले गए थे और कलयुग की शुरुआत हो रही थी, तो उसने सबसे प्राधान्य दिया था रास ये नृत्य को। ये रास नृत्य यही काम बताता है कि आपको ये शक्ति की उपासना इस तरह से करेंगे।